इस video में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि अगर आपके पास भी है Tecno Pop 5 Pro का मोबाइल और उसमें दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है कि आपने दोस्तों जिस ऐप पर दोस्तों लॉक लगाया था, तो जब आप उस ऐप में जाने के लिए उस ऐप में ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको उस ऐप पर लॉक लगा हुआ देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने ऐप लॉक का दोस्तों पासवर्ड भूल गए हैं, जिसकी वजह से आप यहाँ पर पासवर्ड दोस्तों सही से दोस्तों नहीं डाल पा रहे हैं और जिस कारण वो ऐप ओपन दोस्तों नहीं हो रहा है, तो दोस्तों आप दोस्तों ऐप लॉक का नया पासवर्ड कैसे बना सकते हैं या फिर दोस्तों आप जो इस पासवर्ड को फॉरगेट कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, आपने दोस्तों जिस ऐप को लॉक कर रखा है उस ऐप पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों क्योंकि आप अपने ऐप लॉक का पासवर्ड भूल गए हैं, मतलब आपको याद नहीं है, तो दोस्तों देखिए नया पासवर्ड सेट करने के लिए या नया पासवर्ड बनाने के लिए आपको यहाँ फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर दोस्तों एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर मांगा जाएगा। तो दोस्तों जब आपने दोस्तों ऐप लॉक सेट किया होगा तो दोस्तों वहां पर आपने एक दोस्तों सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर भी आपने दोस्तों जरूर जरूर दोस्तों डाला होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दोस्तों उसी सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर दोस्तों आपका दोस्तों क्वेश्चन आ जाएगा जिस क्वेश्चन का आपने आंसर वहां पर सेट किया था, और दोस्तों यहाँ पर आपको डालना होगा आंसर। तो दोस्तों मुझे आंसर याद है तो हम दोस्तों यहाँ पर अपना आंसर देंगे डाल। लेकिन दोस्तों अगर आपको आंसर याद दोस्तों नहीं है तो फिर दोस्तों आप जो है ऐप लॉक का पासवर्ड चेंज दोस्तों नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको दोस्तों आंसर दोस्तों याद है तो दोस्तों आपको यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर देना है डाल, और उसके बाद आपको यहाँ डन पर देना है क्लिक कर, और उसके बाद दोस्तों देखिए आपके सामने ऐप लॉक का नया पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब दोस्तों जो भी आप अपने ऐप लॉक का दोस्तों नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं या रखना चाहते हैं तो वो नया पासवर्ड आपको यहाँ पर दोस्तों लेना है ड्रॉ कर, यानी कि दोस्तों बना लेना है। एक बार बना लेने के बाद आपको दोस्तों फिर से दोस्तों वही पैटर्न या फिर पासवर्ड लेना है ड्रॉ कर। तो जब आप ड्रॉ कर देंगे तो फिर दोस्तों आपका दोस्तों ऐप लॉक का पासवर्ड दोस्तों फॉरगेट हो जाएगा, मतलब कि दोस्तों आपका दोस्तों ऐप लॉक का पासवर्ड चेंज हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए जब हम अपने लॉक ऐप पर क्लिक करेंगे फिर इस तरीके से ड्रॉ करेंगे तो हमारा ऐप खुल जाएगा, मतलब हो जाएगा। तो इस तरीके से आप दोस्तों ऐप लॉक का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं या फॉरगेट कर सकते हैं।